जय माता दी, SARASWATI MATHS में आपका स्वागत है। आज जो मैं आपके लिए लेके आया हूँ वो time and work के क्वेश्चन लेके आया हूँ, एसएससी जीडी के सवाल लेके आया हूँ। तो चलो आइए शुरू करते हैं। आपको पता ही है कि मैं ये मेरी नाइन्थ या टेंथ वीडियो है जिसमें मैं चैप्टर वाइज आपको प्रैक्टिस करवा रहा हूँ और बाद में हम क्या करेंगे, ये मतलब सात आठ दिन के बाद जैसे ही ये सारे चैप्टरों के हम क्वेश्चन लगा लेंगे, उसके बाद हम जो प्रैक्टिस करेंगे पिछले सालों में एसएससी जीडी में जितने भी सवाल पूछे गए हैं उन सारे क्वेश्चनों की क्या करेंगे, हम प्रैक्टिस करेंगे। तो चलो आइए शुरू करते हैं। तो सबसे पहला जो सवाल आगे हैं, आज जो सवाल है आपके वो है time and work के। किसके हैं? time and work के। तो आपको पता है कि time and work के क्वेश्चन कभी भी आएंगे। अगर आपने बेसिक नहीं पढ़ा तो सबसे पहले बेसिक पढ़ लीजिए और उसके बाद इन क्वेश्चनों को लगाइए, ठीक है। अगर बेसिक पढ़ा भी नहीं है, नहीं, नहीं भी पढ़ा है तो चलो आइए इन क्वेश्चन को तो भी आप कर सकते हो। मैं थोड़ा थोड़ा आपको बताता रहूँगा, ठीक है। पर हो सके तो आप सर्च कर देना SARASWATI MATHS time and work, army GD वालों को पढ़ाया हुआ मैं पढ़ाया हुआ है मैंने, उसमें मैंने उनको ना बेसिक पढ़ाया हुआ है, तो आपको बेसिक समझ आ जाएगा। तो ये सारे क्वेश्चन आप बड़ी आसानी से लगा लोगे। देखो time and work का क्वेश्चन कभी भी आए तो तीन चीज़ होती है, एक टाइम होता है, एक एब्सेंसी होती है, एक क्या होता है वर्क होता है। तो टाइम कभी भी एब्सेंसी के साथ मिलता है तो हमेशा क्या निकल के आता है, वर्क निकल के आता है। क्लियर हो गया। और आपको हमेशा time and work का क्वेश्चन आएगा तो आपको हमेशा एब्सेंसी के पीछे भागना, क्षमता के पीछे भागना। अब ये एब्सेंसी होती क्या है, ये क्षमता क्या होती है? एब्सेंसी मतलब क्षमता वो होती है जो जैसे कोई काम दस दिन में हो रहा है तो एक दिन का काम, कोई काम घंटों में ख़त्म हो रहा है तो एक घंटे का काम, ठीक है। तो उसे क्या बोलते हैं, हमेशा एब्सेंसी बोलते हैं, क्षमता बोलते हैं। तो चलो आइए क्वेश्चन करते हैं। देखो क्वेश्चन क्या बोल रहा है, समझते हैं। क्वेश्चन बोल रहा है कि P is thrice as good a workman and Q, मतलब क्या है कि P क्या है, Q से तीन गुना क्या है अच्छा काम करता, तीन गुना अच्छा करता तो मतलब क्या है, क्षमता दे दी कि नहीं दे दी गई है, बिल्कुल दे दी गई है। तो मतलब क्षमता मतलब क्या आ गई, एब्सेंसी आ गई कि नहीं आ गई, एब्सेंसी आ गई कि नहीं आ गई, है ना। आ, तो लिखते हैं तो क्षमता आ गई हमारे पास थ्री रेशो कितनी आ गई, वन आ गई, ठीक है। आगे क्वेश्चन बोल रहा है and together they finish a piece of work in twenty four days, मतलब दोनों मिलकर किसी काम को चौबीस दिन में कर देते हैं। अब जैसे जैसे क्वेश्चन बोलता जाएगा वैसे वैसे करते जाएंगे। पी और क्यू दोनों मिल जाते हैं तो चौबीस दिन में वो काम खत्म कर देते हैं। क्या दोनों की एब्सेंसी पता है? भाई बिल्कुल पता है, क्योंकि पी एक दिन में तीन पेन बना देता है और क्यू एक दिन में एक पेन बना देता है। अगर दोनों मिल जाएंगे तो एक दिन में कितने पेन बनेंगे, चार पेन बन जाएंगे। तो हमारा जो कार्य आ जाएगा वो कितना आ जाएगा, नाइन्टी सिक्स। अब हमसे क्या बोल रहा है, कार्य समाप्त करने के लिए पी द्वारा अकेले लिए गए दिनों की संख्या क्या होगी, मतलब पी अकेला उतने कितने दिन में करेगा। तो पी का क्या पूछ लिया हमसे, समय पूछ लिया, मतलब टाइम पूछ लिया है। तो मुझे पी की एब्सेंसी लिखनी पड़ेगी। और पी एक दिन में कितने पेन बनाता है भाई, पी तो एक दिन में तीन पेन बनाता है, तो छियानवे पेन वो कितने दिन में बनाएगा, नेचुरली ज़्यादा टाइम लगेगा क्योंकि तीन ही वो एक दिन में तीन ही पेन बनाता है, तो उसे जो लगेंगे पी को लगेंगे वो कितने लगेंगे, बत्तीस दिन लगेंगे। मतलब option C is the right answer. समझ आया कि नहीं आया?
अगर हमसे पूछा था कि क्यों अकेला कितना दिन में करता, क्यों एक दिन में एक पेन बनाता तो छियानवे मतलब कितने दिन में बनाएगा, छियानवे दिन में बनाएगा, तो आंसर होता नाइन्टी सिक्स। क्लियर हो गया कि नहीं हो गया? तो आपको कभी भी time and work का क्वेश्चन आए तो आपको हमेशा किसके पीछे भागना, हमेशा एफिशिएंसी के पीछे भागना है। अभी लेते हैं नेक्स्ट सवाल, लेते हैं नेक्स्ट सवाल क्या बोल रहा है देखो। अब देखो नेक्स्ट सवाल जैसे जैसे बोलता जाएगा वैसे वैसे करते जाएंगे हम, तो हमें तो एफिशिएंसी के पीछे भागना है। मुझे पता है कि टाइम कभी भी एफिशिएंसी के साथ मिलता तो हमेशा के निकल के आता वर्क, मतलब समय कभी भी किसके साथ, क्षमता के साथ मिलता है तो हमेशा के निकल के आता कार्य निकल के आता। क्लियर हो गया कि नहीं हो गया? अब बोल रहा है कि six women can complete a work in ten day, मतलब छह महिलाओं की बात कर रहा है, मतलब छह महिलाएं किसी काम को दस दिन में कर लेती है, तो इनकी क्षमता तो दी नहीं, हाँ पर इतना बताया कि छह महिलाएं किसी काम को दस दिन में कर लेती हैं। क्लियर हो गया कि नहीं हो गया? आगे बोल रहा है कि दस children along take fifteen days to complete a same work, जबकि दस बच्चे उसी काम को पंद्रह दिन में कर देते हैं। तो मैं लिख देता हूँ दस अगर बच्चे मिल जाएं तो उसी काम को पंद्रह दिन में कर देते हैं। तो मुझे तो हमेशा किसके पीछे भागना है, एफिशिएंसी के पीछे भागना है। आगे क्वेश्चन क्या बोल रहा है, how many days will six women and ten children together complete take to complete the piece of work, मतलब छह महिलाएं और दस बच्चे मिलकर उस कार्य को कितने दिन में पूरा करेंगे। देखो तो ये टाइप वन का क्वेश्चन बन गया, मतलब इन दोनों की क्या लेना पड़ेगा, एलसीएम लेना पड़ेगा। तो इन दोनों का जो एलसीएम लिया वो कितना आया, थर्टी आ गया। तो इनकी क्या पता लग गया, कार्य पता लग गया। क्लियर हो गया। तो मुझे सिक्स महिला, अब क्षमता क्या आ जाएगी, टेन थ्री से कितना होते हैं थर्टी और फिफ्टीन टू से कितना होता है थर्टी। तो मुझे पता लग गया कि छह महिलाओं की जो क्षमता है वो कितनी है, तीन है। तो एक महिला की क्षमता कितनी होगी, खुद ही बोल दो, तीन बटा कितनी होगी, छः होगी कि नहीं होगी। तो वैसे ही मुझे दस बच्चों की क्षमता पता लग गई कितनी है, दो है। तो एक बच्चे की क्षमता कितनी होगी, दो बटा कितनी होगी, दस होगी। तो आपको हमेशा किसके पीछे भागना है, एफिशिएंसी के पीछे भागना है, तो डरना नहीं इन क्वेश्चनों में। अब देखो क्वेश्चन क्रैक करते हैं। हमसे क्या बोल रहा है कि अगर छह महिलाएं, बोले छह महिलाएं प्लस दस बच्चे मिल जाएं, अच्छा मिल जाएं तो ये तो एफिशिएंसी तो आपको पता ही है, तो एक की निकालने की जरूरत थी नहीं। तो मुझे पता है कि कार्य कितना होगा, थर्टी होगा। तो मुझे पता है कि छह महिलाओं की क्षमता कितनी है, तीन है, तो सीधा तीन आ जाएगी। और दस बच्चों की क्षमता कितनी है, दो है, तो दो आ जाएगी, है ना। दस बच्चों की क्षमता दो है, तो दोनों मिल जाएंगे, मतलब छह महिलाएं और दस मतलब बच्चे मिल जाएंगे, तो क्षमता कितनी हो जाएगी, पाँच हो जाएगी कि नहीं हो जाएगी, बिल्कुल हो जाएगी। और पाँच की क्षमता के साथ काम होगा तो वो काम कितने दिन में हो जाएगा, छः दिन में हो जाएगा। अब आधे सोच रहे होंगे कि एक दिन का क्यों निकाला। अब फॉर एग्जांपल यहाँ तो छः महिलाएं और दस बच्चे ही पूछ लिए गए थे, सीधा सीधा क्वेश्चन था आपका, तो आपने सीधा सीधा, अगर गलती से पूछ लिया होता आपसे कि आठ महिलाएं और आपसे पूछ लिया होता कि पंद्रह बच्चे मिल जाते तो ये कितने काम में हो जाता, तो आपको आठ महिलाओं की क्षमता निकालनी पड़नी थी। तो आपको पता है कि एक महिला की क्षमता तीन बटा छः, तो आठ की कितनी होती, तो मल्टीप्लाई बाय आठ कर देते, तो तीन से काटा कितना आ गया दो, दो से काटा चार, तो मतलब आठ महिलाओं की क्षमता कितनी होती, चार होती। और यहाँ से पंद्रह के बच्चों की निकालनी तो एक बच्चे की दो बटा दस है, पंद्रह बच्चों की कितनी होती, पंद्रह तीन दो, दो से काटते तो पंद्रह बच्चों की एफिशिएंसी आती तीन, तो दोनों मिल जाते, मतलब आठ महिलाएं और पंद्रह बच्चे मिल जाते तो क्षमता कितनी आती, सात आती। तो मैंने ऐसे बताया कि आपको अगर हाई लेवल का भी आ जाएगा तो ऐसे करना, या तो सीधा सीधा क्वेश्चन होगा तो सीधे सीधे कर लेना। अभी लेते हैं नेक्स्ट सवाल, लेते हैं नेक्स्ट सवाल क्या बोल रहा है।
देखो मैं कुछ ज़्यादा नहीं कर रहा हूँ, बस लिखता चला जा रहा हूँ कि मतलब कि टाइम कभी भी एफिशिएंसी के साथ मिलता है तो हमेशा के निकल के आता है, वर्क निकल के आता है। मतलब समय कभी भी किसके साथ, क्षमता के साथ मिलेगा तो हमेशा के निकल के आता कार्य। मुझे किसके पीछे भागना, हमेशा एफिशिएंसी के पीछे भागना। आगे क्वेश्चन क्या बोल रहा है, Salim taken eight day to finish a piece of work. मतलब सलीम की बात हो रही है सिर्फ, मैं यहाँ लिख देता हूँ सलीम की बात हो रही है तो आठ दिन में कर लेता हूँ मैं, आठ दिन में कर लेता। Manoj take twelve day to finish, मतलब किसकी बात हो रही है, मनोज की बात हो रही है, कितने दिन में, ट्वेल्व डेज में कर देता है। अब बोला कि Raj work twice as fast Salim, मतलब जो राज है वो सलीम से क्या है, दो गुना तेज है। तो मतलब मुझे सलीम की मतलब क्या निकालनी पड़नी, एफिशिएंसी निकालनी पड़नी, निकालनी पड़ेगी, तो राज की भी आ जाएगी। फिर बोला कि how many days, फिर बोला how many days will all three of them together take a finish of the same piece of the work. मतलब इन दोनों को क्या लेना पड़ेगा, एलसीएम लेना पड़ेगा। तो एलसीएम कितना आ गया, बोलो चौबीस आ गया कि नहीं आ गया, तो कार्य कितना आ गया चौबीस। तो सलीम की क्षमता कितनी आ गई तीन, और मनोज की क्षमता कितनी आ गई दो, क्योंकि ट्वेल्व टू ज़ा ट्वेंटी फोर, एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर। तो कार्य तो आपको पता लग गया। बोले उसी कार्य को, किस कार्य को, मतलब सेम कार्य को कौन करे, तीनों मिलकर, तीनों मिलकर कौन, सलीम प्लस कौन सा मनोज, और क्या प्लस क्या राज मिल जाएँ, तो बोले इसे कितने दिन में कर लेंगे। ठीक है, क्लियर हो गया कि नहीं हो गया। तो अब क्या मुझे क्या करना पड़ेगा, इन तीनों की क्या लिखनी पड़ेगी, क्षमता लिखनी पड़ेगी। देखो सलीम की क्षमता तो मुझे पता तीन है, मनोज की जो क्षमता एक दिन में दो पेन बना लेता है, ऐसे समझ लो। तो राज कितने बनाता है, बोले Raj work twice as fast as Salim, मतलब दो गुना तेज है। तो मतलब राज अगर सलीम तीन पेन बना रहा है तो राज कितने पेन बनाता होगा एक दिन में, छः पेन बनाता होगा। और सलीम की क्षमता कितनी तीन, और मनोज की क्षमता कितनी दो, ये तीनों मिल जाएंगे तो एक दिन में कितने पेन बनेंगे, जो छः दो आठ, आठ तीन कितना होता है ग्यारह। तो कितने पेन बनाएंगे एक दिन में, वो ग्यारह पेन बना देंगे। तो ग्यारह कहाँ जाएगा, नीचे आ जाएगा। क्लियर हो गया कि नहीं हो गया। तो बस अब कितना टाइम लगेगा, तो चौबीस बटा कितना गया ग्यारह, ग्यारह से ग्यारह, ग्यारह दूनी बाईस, बचे कितने दो ऊपर आ जाता, ग्यारह कहाँ जाएगा नीचे। तो मतलब लगभग जो टाइम लगेगा वो कितना लगेगा, two, two upon eleven days लगेगा। यहाँ पर कोई दिख रहा है ऐसे, देखो इस फॉर्म में लिखा तो थोड़ा ये option E is the right answer. Actually इसको टू ऐसे लिख दिया इन्होंने, ठीक है, ठीक है, क्लियर हो गया कि नहीं हो गया। तो option E is the right answer. अभी लेते हैं नेक्स्ट सवाल लेते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो वीडियो को जरूर लाइक कर दो और शेयर कर दो, कमेंट कमेंट भी करना और मुझे बताना कि मुझे क्या इंप्रूव करना है। वैसे कुछ बच्चों के मुझे ये कमेंट आए हैं तो उन्होंने बोला था कि एक अनिकेत है, उसने मुझे बोला है कि पिछले सालों के जितने भी क्वेश्चन आए एसएससी जीडी के वो करवाइए। तो जैसे ये चैप्टर वाइज क्वेश्चन खत्म हो जाते हैं तो मैं सारे पिछले सालों के जितने भी क्वेश्चन आए, कैसे भी आए, वो सारे सॉल्व करवाऊंगा, ठीक है। अब देखो क्वेश्चन क्या बोल रहा है, क्वेश्चन बोल रहा है कि P can finish a work in, अब मुझे पता time and work का क्वेश्चन है तो मुझे क्या रखना है कि टाइम कभी भी किसके साथ, एफिशिएंसी के साथ मिलता है तो हमेशा के निकल के आता वर्क। मतलब क्या, समय कभी भी किसके साथ, क्षमता के साथ मिलेगा तो हमेशा क्या निकल के आएगा कार्य। अब बोला कि पी किसी कार्य को 25 दिन में कर लेता, लिख दिया। क्यू किसी कार्य को 20 दिन में कर देता, कर लिया। आगे क्या बोल रहा है कि Q work for eight day and left the job, मतलब आगे स्टोरी लग पड़ा सुनाने, स्टोरी लग पड़ा सुनाने, तो मुझे वर्क और एफिशिएंसी निकाल लेनी था। दोनों का एलसीएम लिए तो कितना आ गया हंड्रेड।
अब देखो ये एलसीएम कैसे लेते हैं वो खुद सीख लेना, ये मैं नहीं सिखाऊँगा। एसएससी जीडी की तैयारी करें भाई, एलसीएम लेना तो आना चाहिए, ठीक है। और 25 चौके कितने होते हैं 100, और 25 पंजे कितने होते हैं 100 होते हैं। क्लियर हो गया कि नहीं हो गया? अब देखो एफिशिएंसी पता लगी कि मतलब कार्य भी पता लग गया, 100 कार्य है, टोटल कार्य कितना है 100 है, और 100 कार्य करने के लिए जो पी की जो क्षमता है वो कितनी 4 है, तो, तो 25 दिन लेता है। क्यू की जो क्षमता वो एक दिन में कितनी है 5 है। अब क्वेश्चन क्या बोल रहा है, क्यू क्या मतलब Q work for eight day, मतलब जो क्यू है वो 8 दिन तक काम करता है, तो अगर 20 दिन तक करेगा वो तो काम खत्म ही कर देगा, तो मतलब क्यू 8 दिन तक काम करता है। क्यू की क्षमता पता है भाई, बिल्कुल पता है, जैसे स्टोरी लग पड़ो सुनाने, बस स्टोरी के हिसाब से चल पड़ो, ठीक है। तो क्यू एक दिन में 5 पेन बनाता तो कितने पेन बना देता होगा वो, 40 पेन बना देता होगा कि नहीं बना देता, बिल्कुल। फिर क्या करता था, लेफ्ट द जॉब, फिर वो जॉब छोड़ देता था। How many days B alone can finish the remaining work. अब मुझे बताओ रिमेनिंग वर्क कितना बचेगा, तो डन कितना हो गया 40, तो रिमेनिंग वर्क कितना बचेगा, खुद ही बोल दो रिमेनिंग वर्क कितना बचेगा भाई, 60 बचेगा कि नहीं बचेगा। तो 60 काम कौन करेगा, बोले पी करेगा। तो बोले पी कितना टाइम लेता, तो पी की क्षमता लिखनी पड़ेगी। तो पी तो भाई एक दिन में 4 पेन बनाता है, तो 60 पेन वो कितने दिन में बना देगा, तो 60 पेन वो कितने दिन में बना देगा, 15 दिन में बना देगा। मतलब क्या, option C is the right answer. देखो सीधा सीधा सवाल था, हमने सीधा सीधा इस क्वेश्चन को कर लिया। अभी लेते हैं नेक्स्ट सवाल, लेते हैं नेक्स्ट सवाल क्या बोल रहा है। देखो तो नेक्स्ट सवाल भी कैसे नेचुरल है, हम क्या करेंगे, एक ही हमने चीज़ रखी हुई कि टाइम कभी भी किसके साथ, एफिशिएंसी के साथ मिलता है तो हमेशा क्या निकल के आता है वर्क। मतलब जैसे जैसे क्वेश्चन बोलता जाए बस वैसे वैसे करते जाइए और हमेशा समता के पीछे भागना, एफिशिएंसी के पीछे भागना आपने, ठीक है। अब बोल रहा है A B can do a piece of work 45 days and 40 days respectively. पहले ए की बात हो रही है, ए किसी काम को 45 दिन में कर देता है, बी उसी काम को 40 दिन में कर देता है। आगे बोल रहा है दे बिगन टू वर्क, आगे स्टोरी लग पड़ा सुना, स्टोरी लग पड़ा सुनाने तो मतलब वर्क आ जाएगा। तो इन दोनों का एलसीएम लिए तो कितना आएगा बताओ, पाँच से काटा आठ, पाँच से काटा कितना नौ, नौ आठ कितना होता है बहत्तर, बहत्तर में पाँच डाला कितना होता है दस, एक पैंतीस, छत्तीस। तो इनका जो एलसीएम आएगा 360 आ जाएगा, ठीक है। खुद ले लेना, एलसीएम आता होगा आपको लेने, भाई लेना तो खुद ही पड़ेगा एलसीएम, ठीक है। 360 आ गया, 45 से इसको काटा पाँच ना चार कितना आ गई यहाँ पर, कितना आ गया आठ, और 40 आ गया तो यहाँ पर कितना आ गया नौ आ गया। तो मतलब ए की जो क्षमता आ गई वो कितनी आ गई आठ आ गई, बी की जो क्षमता आ गई वो कितनी आ गई नौ। अब जैसे जैसे स्टोरी सुनाएगा स्टोरी के हिसाब से हम चल पड़ेंगे। स्टोरी क्या सुना रही है समझते हैं, स्टोरी क्या बोल रही है। स्टोरी बोल रही है they began to work together, मतलब क्या वे एक साथ काम शुरू करते हैं, ठीक है, but A leave after some days, मतलब यदि लेकिन ए कुछ दिनों के बाद काम छोड़ देता है, मतलब ए बी ने स्टार्ट किया है काम, पर मुझे नहीं बताया कि कितने दिन तक काम किया, पर किया काम। फिर ए ने काम छोड़ दिया और शेष काम जो कार्य है वो शेष जो काम बचता है बी अकेला तेईस दिनों में पूरा करता है। तो हमसे बोला कितने दिनों के बाद ए ने काम छोड़ा है, तो इसको दिनों की लाइन से समझते हैं। जैसे कोई एक मतलब वर्क बना लेते हैं, ये पूरे काम की लाइन है। तो मतलब कौन स्टार्ट करता है काम, ए बी स्टार्ट करते हैं काम। अब कितने दिन तक करते हैं मुझे नहीं बताया है, तो मतलब मान लेते हैं यहाँ तक काम किया होगा उन्होंने। उसके बाद यहाँ क्या हो गया, ए छोड़ गया, तो ए छोड़ गया तो ये वाला जो सारा काम है, मतलब ये नीचे वाला काम, मतलब ये स्टार्टिंग का काम ए और बी ने किया होगा, ये तो मुझे नहीं पता, पर ये बा, बाची, बाकी बचा हुआ जो काम है वो किसने किया है, बी ने किया है कि नहीं किया है। और बी ने इसको कितने दिन तक किया है, ट्वेंटी थ्री डेज में किया है कि नहीं किया है। क्लियर हो गया कि नहीं हो गया। तो अब देखो अगर लास्ट वाला जो काम है बी ने किया तो मैं निकाल लेता हूँ कि कितना काम किया होगा बी ने। तो मैं ए बी का तो नहीं बताया, बी का बताया तो मैं बी लिख लेता हूँ। तो बी ने जो आखिरी काम है वो तेईस दिन में किया है बचा हुआ काम, और बी की क्षमता कितनी, नौ है। तो कितना काम किया बी ने अकेला, तो ट्वेंटी सेवन टू एटीन, तो कितना काम किया, दो सौ सात काम किया। तो मतलब ये कितना काम किया बी ने यहाँ पर, दो सौ सात काम किया। तो मुझे बताओ पूरा काम कितना है, तीन सौ साठ है। तो तीन सौ साठ से इसको माइनस कर दिया तो तीन पाँच एक सौ तिरपन बचे। तो एक सौ तिरपन काम है वो किसने किया होगा बताओ, एक सौ तिरपन काम स्टार्टिंग का किसने किया होगा, ए और बी ने किया होगा। और ए और बी की जो क्षमता है वो कितनी है बताओ, नौ और आठ मिल जाए तो कितना होता है, सत्रह है कि नहीं है। तो ये क्या है, इनका टाइम आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा, तो सत्रह से सीधा ही कट रहा, सत्रह नौ कितना होते हैं, वन फिफ्टी थ्री होते हैं। तो मतलब ए और बी ने कितने दिनों तक काम किया है, नौ दिनों तक काम किया है। तो ए कब काम छोड़ के गया, नौ दिन के बाद काम छोड़ के गया। तो option C is the right answer. ये सीधा नहीं पूछा था, उल्टा पूछा था, पर दिनों की लाइन और वर्क की लाइन से हम समझ गए कि हम इस क्वेश्चन को कैसे करना है। हमेशा किसके पीछे भागना है, एफिशिएंसी के पीछे भागना है। अभी लेते हैं नेक्स्ट सवाल, लेते हैं नेक्स्ट सवाल क्या बोलते हैं। अभी आपको लग रहा होगा मैं बड़ा फास्ट पढ़ा रहा हूँ क्योंकि रिकॉर्डेड क्लास है तो मैं फ्लो फ्लो में करवा रहा हूँ, आपको कोई क्वेश्चन पता नहीं लगे तो आप फिर से इस वीडियो को पीछे कीजिए और फिर से इस क्वेश्चन को सुनिए, आपको पता लग जाएगा। ठीक है, अभी लेते हैं नेक्स्ट सवाल, लेते हैं नेक्स्ट सवाल क्या बोल रहा है। देखो तो मुझे पता लग गया कि time and work का क्वेश्चन आना है, तो मुझे चुपचाप लिखना है। तो मैं इसमें लिखने लग पड़ा कि टाइम कभी भी मतलब एफिशिएंसी के साथ मिलता तो हमेशा के निकल के आता वर्क। अब जैसे जैसे बोलता जाएगा वैसे वैसे मैं करता जाऊंगा। अभी क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि अशोकन, अशोकन है is thrice as good as work as Nitin, मतलब ये एफिशिएंसी दे दी है, मतलब गुड है तो एफिशिएंसी दे दी है, मतलब क्षमता दे दी है। तो क्षमता क्या दे दी, अशोकन है नितिन से तीन गुना अच्छा काम करता है, तो अशोकन ए मान लेते हैं, नितिन को एन मान लेते हैं, और तीन गुना काम अच्छा करता है तो तीन रेशियो कितना हो गया, एक हो गया कि नहीं हो गया, क्षमता आगे। आगे क्या बोल रहा है, Therefore able to piece of work in forty day less than Nitin. मतलब अशोकन क्या करता है, चालीस दिन कम लेता है। मतलब यहाँ पर लिख देता हूँ मैं, यहाँ पर लिख देता हूँ अशोकन। देखो ये वाला क्वेश्चन भी पेपर में आ सकता है सीधा सीधा, और मैक्सिमम सारे गलत कराते हैं, पर करना हो तो इसको क्या, तो क्या बोला हुआ है कि यहाँ पर ना तो अशोकन का टाइम दिया है ना नितिन का टाइम दिया है, बस इतना बताया है कि जो नितिन है, जो अशोकन है नितिन से चालीस दिन क्या लेता है, कम लेता है, चालीस दिन कम लेता है, ये बताया बस। ना तो अशोकन का टाइम बताया ना तो नितिन का टाइम बताया। अगर इन दोनों का टाइम बताया होता एफिशिएंसी तो मुझे पता ही है, तो मैं एफिशिएंसी से मल्टीप्लाई करता तो टोटल वर्क आ जाता, फिर तो मैं आसानी से कर लेता, पर इन दोनों का टाइम नहीं बताया है, तो सिर्फ हमें क्या निकालना है, इनका डिफरेंस दिया टाइम का कि चालीस दिन कम लेता है। आगे क्वेश्चन क्या है, find the time they can do, मतलब नेचुरल है, मुझे पहले क्या निकालना पड़ना, इन दोनों का टाइम निकालना पड़ना कि नहीं निकालना पड़ना, भाई बिल्कुल निकालना पड़ना। तो जब भी आपको ऐसे एफिशिएंसी दे दी हो, एफिशिएंसी मतलब क्षमता की रेशियो दे दी हो और टाइम अगर एग्जैक्ट नहीं दिया और टाइम का क्या दिया हो, डिफरेंस दिया हो, तो याद रखना इन दोनों का जो काम कर रहे हैं वो दोनों सेम काम कर रहे हैं। तो याद रखना वर्क कभी भी कांस्टेंट हो जाए, मतलब सेम हो जाए, तो एफिशिएंसी की जो रेशियो होती है अगर उसे मैं क्या कर दूं, उल्टा कर दूं, तो हमेशा किसकी रेशियो आ जाती है, टाइम की रेशियो आ जाती है। एग्री करते हो कि नहीं? और यहाँ पर उल्टा कहने का मतलब कि वन अपॉन थ्री रेशियो कितना, वन अपॉन वन। तो अब इसको थ्री से मल्टीप्लाई कर दिया, इसको थ्री से मल्टीप्लाई काटा तो कितना हो गया, वन रेशियो कितना हो गया, थ्री हो गया। तो रेशियो उल्टी, कभी भी दो दिए हो तो ऐसा सीधा डायरेक्ट उल्टा लिख दो, अगर तीन चार दिए हो तो अपॉन करके करना पड़ेगा आपको, ठीक है, क्लियर हो गया। मतलब यहाँ दो ही थे तो उल्टा करके लिख लिया। तो मतलब क्या, अशोकन कितना टाइम लेता है, एक टाइम लेता है। तो देखो नितिन कितना टाइम लेता है, नितिन भाई तीन टाइम लेता है, तो कितना कम टाइम ले रहा है अशोकन, भाई दो टाइम कम ले रहा है कि नहीं ले रहा है। तो दो की वैल्यू क्या दे दी है, बोलो दो की वैल्यू क्या दे दी है, चालीस दिन दे दी कि नहीं दे दी है। तो दो से काटा कितना आ गया, बीस दिन आ गया, ठीक है। तो मतलब इस रेशियो को ट्वेंटी से काटा गया, तो मतलब अशोकन बीस दिन लेता है, वो तीन से मल्टीप्लाई किया तो मतलब नितिन साठ दिन लेता है। तो अब क्या वर्क आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा, भाई बिल्कुल आ जाएगा वर्क। अगर अशोकन की एफिशिएंसी तीन है तो वर्क कितना आएगा, सिक्सटी। देखो नितिन की एफिशिएंसी एक है तो वर्क कितना आएगा, सिक्सटी। अच्छा तो टोटल वर्क कितना आ गया, सिक्सटी आ गया। अब दोनों मिल जाएंगे, मतलब अशोकन और नितिन मिल जाएंगे, तो बोला कितना टाइम लगेगा, टाइम लगेगा, दोनों मिल जाएंगे तो क्षमता कितनी होगी, चार हो जाएगी, और दोनों मिलकर इस काम को कितने दिन में कर देंगे, पंद्रह दिन में कर देंगे। तो ये इसका जो आंसर आ गया option A is the right answer. तो देखो ये बड़ा अच्छा क्वेश्चन था, यहाँ पर टाइम एग्जैक्ट नहीं दिया था आपको, डिफरेंस में दिया था, तो आपने समझ आना कि वर्क कभी भी कांस्टेंट हो जाए तो उसकी जो रेशियो आती है उल्टा करके लिखें तो किसकी रेशियो आ जाती है, टाइम की रेशियो आ जाती है। और टाइम की रेशियो दी हो, वर्क कांस्टेंट है, उल्टा करके लिख दीजिए तो किसकी रेशियो आ जाती है, एफिशिएंसी की रेशियो आ जाती है। तो अभी लेते हैं नेक्स्ट सवाल लेते हैं।
तो नेक्स्ट सवाल आ गया, तो नेचुरल है, मुझे क्या याद रखना है, ये तो अभी आपको पता लग ही गया होगा और <laughs> याद हो भी जाएगा आपको। देखो आप सोच रहे होंगे कि बार बार ये चीज़ क्यों लिखी जा रही है, इसलिए लिखी जा रही है। चलो मेरी तो प्रैक्टिस हो गई, मैं नहीं भी लिखूँ तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, पर आपकी प्रैक्टिस नहीं है ना, तो आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी तो आप ये नहीं लिखना होता, फिर तो डायरेक्ट करना, बस समझने के लिए कि आपको याद हो जाए अच्छे से। बोले ए किसी काम को बारह दिन में कर देता, भाई ए किसी काम को बारह दिन में कर देता है। B sixty percent more efficient to A, मतलब ए बारह दिन में कर देता है, बी ए से साठ परसेंट कुशल है, तो मतलब ए अपने आप में कितना होगा, हंड्रेड होगा, बस क्षमता दे दी है। तो बी अपने आप में कितना होगा, एक सौ साठ होगा। तो बस ये क्या आ गई, एफिशिएंसी आ गई, मतलब क्या आ गई, क्षमता आ गई। तो इन दोनों की रेशियो बना, जीरो से जीरो काटा, दो से काटा आठ, दो से काटा पाँच, तो क्षमता कितनी आ गई, आठ रेशियो पाँच। देखो ए की क्षमता कितनी, पाँच, तो पाँच डाला तो दो, मतलब कार्य कितना आ गया, सिक्सटी। आगे बोल रहा उसी कार्य को, किस कार्य को, साठ कार्य को बी कितने दिनों में करेगा, तो बी का क्या पूछ लिया है, टाइम पूछ लिया है। तो बोला बी कितने दिनों में करेगा, तो कितना आ गया, ये क्या आ गया, आठ आ गया। तो साठ बटा कितना हो गया, आठ हो गया, क्योंकि बी की क्षमता कितनी है, आठ। तो दो से काटा तीस, दो से काटा कितना है चार, दो से काटा पंद्रह, दो से काटा कितना दो, और पंद्रह का आधा कितना होता है, साढ़े सात डेज होता है। तो मतलब बी कितना टाइम लेगा, साढ़े सात लेगा। यहाँ पर कोई ऑप्शन नहीं दिख रहा है, या आठ आठ है, ये तो नहीं है, मतलब ऑप्शन बी ले लेते हैं क्योंकि साढ़े सात आंसर सात है तो साढ़े सात आंसर है इसका। Option B is the right answer. देखो बड़े जबरदस्त तरीके से हम इन क्वेश्चनों को लगा रहे हैं, ठीक है। अभी लेते हैं नेक्स्ट सवाल, लेते हैं नेक्स्ट सवाल क्या बोल रहा है। देखो अब मुझे पता है कि टाइम कभी भी किसके साथ, एफिशिएंसी के साथ मिलता है, तो हमेशा क्या निकल के आता, वर्क निकल के आता। आप देख रहे होंगे कि कितने फास्ट हो जा रहे हैं क्वेश्चन, एक बार समझ आ जाए ना तो बड़े फास्ट तरीके से आप कर सकते हो, ठीक है। तो आपको पता है कि time and work का क्वेश्चन कभी भी आ जाएगा तो आपको हमेशा किसके पीछे भागना, आपको तो हमेशा एफिशिएंसी के पीछे भागना। तो चलो आइए करते हैं क्वेश्चन, जैसे जैसे बोलता जाता है वैसे वैसे करते जाते। देखो बोले एक्स कितने दिन में कर देता, बोले दो दिन में कर देता है। वाई किसी काम को तीन दिन में कर देता है, जेड किसी काम को चार दिन में कर देता है। बोले दे वर्क टुगेदर और इतना पैसा मिलता है बोला उनको, तो बताइए कि वाई को कितना पैसा मिला। तो याद रखना जब भी पैसे दिए होंगे ना आपको, टोटल पैसे या पैसों की बात कर रहा होगा और पैसे बांटने इन तीनों में बांटने या दो, दो बंदों में बांटने या चार बंदों में, पैसे हमेशा क्षमता की रेशो में बांटे जाते हैं। क्या बोला, I repeat, पैसे हमेशा किस में बांटने हैं, अपने क्षमता के आधार पर पैसे बांटने हैं। तो मतलब क्षमता निकालनी पड़नी, तो पहले तो इन तीनों का क्या ले लेते हैं, एलसीएम ले लेते हैं और कार्य आ जाएगा। तो कार्य कितना आ जाएगा बोलो, बारह आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा। तो एक्स की क्षमता कितनी आ गई सिक्स, वाई की क्षमता कितनी आएगी फोर, थ्री फोर जा ट्वेल्व, और जेड की क्षमता कितनी आएगी तीन। तो मतलब अब मुझे पता है कि मुझे ये तीन सौ ये पैसे बांटने हैं, तो वो किस रेशियो में बढ़ते हैं, हमेशा एफिशिएंसी मतलब क्षमता की रेशियो में बढ़ते हैं। आज के बाद याद कर लेना। तो एक्स वाई जेड तो किस रेशियो में है ये सिक्स फोर और कितना आ गया, थ्री आ गया। क्लियर हो गया कि नहीं हो गया? तो मतलब ये इस रेशियो का टोटल कितना आ गया, तेरह, और तेरह की वैल्यू क्या दे दी है, थ्री नाइन जीरो जीरो दे दिया है। तो मतलब ये तेरह से काटा कितना आ गया, तीन सौ, मतलब इस रेशियो को तीन सौ से काटा गया। तो वाई पूछा हुआ तो बस तीन सौ से मल्टीप्लाई कर दो, तो वाई को कितने पैसा मिला होगा, बारह सौ रुपया मिला होगा। अगर ए की बात करता तो अठारह सौ मिला होता, अगर सी जेड की बात करता तो नौ सौ रुपया मिला होता, पर हमसे वाई पूछा तो बारह सौ है, बिल्कुल है, option B is the right answer. बस इसमें की पॉइंट क्या है कि पैसे हमेशा क्षमता एफिशिएंसी की रेशो में बांटे जाते हैं। अभी लेते हैं नेक्स्ट सवाल, लेते हैं नेक्स्ट सवाल क्या बोल रहा है। देखो मैंने जितने भी क्वेश्चन करवाए हैं ना, देखो आज मेरी नाइन्थ या टेंथ क्लास है ये वाली, ठीक है, मैंने जितने भी चैप्टर वाइज क्वेश्चन करवा दिए ना, आप देखना अभी पाँच छः दिन के बाद ये सारे हम चैप्टर लगा लेंगे एसएससी जीडी में जो भी चैप्टर आते हैं उसके हम पिछले सालों के जितने भी क्वेश्चन लगाएंगे ना, देखना सारे क्वेश्चन इस इन्हीं में से आ जाएंगे। देखना सारे क्वेश्चन, और सारे क्वेश्चन हम ऐसे ही सॉल्व करेंगे। देखना अब देखो क्वेश्चन क्या बोल रहा है, मुझे पता है कि मुझे क्या याद रखना है, जब भी time and work का क्वेश्चन दिखे तो टाइम कभी भी एफिशिएंसी के साथ मिलता है तो हमेशा क्या निकल के आता है, वर्क निकल के आता है। मतलब समय कभी भी किसके साथ, क्षमता के साथ मिलता है तो हमेशा क्या निकल के आता है, कार्य निकल के आता है। क्वेश्चन क्या बोल रहा है, अब देखो a man, a man is thrice as fast a woman, मतलब एक पुरुष एक महिला से तीन गुना तेज है, मतलब एफिशिएंसी की बात कर रहा है कि नहीं कर रहा है, मतलब क्षमता की बात कर रहा है कि नहीं कर रहा है। मतलब बोला कि जो पुरुष है, मेल है, वो वुमेन से तीन गुना तेज है, तो तीन गुना तेज है तो मतलब ये रेशियो बन गई मैन और वुमेन की, मतलब क्षमता की रेशियो। आगे बोल रहा कि वुमेन क्या ट्वाइस है किससे, बॉय से, तो एक और रेशियो दे दी हमारे पास, जो वुमेन है वो बॉय से बी बॉय ले लेता दो गुना तेज है, तो टू रेशियो बना गया। तो मतलब ये क्वेश्चन देखा देखा लग रहा है A ratio B, B ratio C, तो आप क्या बनाते थे, A ratio B ratio C बनाते थे। वैसे इस क्षमता को एक सूत्र में बांधना है, बस क्वेश्चन क्रैक हो गया तो बांध लेते हैं। तो मैन डब्ल्यू और कितना आ गया बी। आपने जैसे भी सीखा, अगर आपने ऐसे सीखा होगा तो ऐसे कर लेना आप कि इसको ऐसे मल्टीप्लाई करें, फिर ऐसे मल्टीप्लाई करें, ऐसे मल्टीप्लाई करें, तो ऐसे सीखा तो ऐसे कर लेना। मैं तो ऐसे करता हूँ हमेशा थ्री रेशियो वन, और डब्ल्यू फिर से रिपीट किया तो डब्ल्यू टू का आ गया नीचे, और यह बी की वैल्यू कितनी वन, तो वन आ गया, ठीक है। फिर मैं सात वाला ले लेता हूँ एक, मैं सात वाला ले लेता हूँ दो, फिर मैं करता हूँ सिक्स और कितना आ गया, एक वुमेन की क्षमता कितनी आ गई तीन, और एक बच्चे की क्षमता कितनी आ गई एक आ गई। आ गई क्षमता, आ गई कि नहीं आ गई, नहीं तो थ्री टू जा सिक्स, टू वन जा टू, वन वन जा वन, तो भी क्षमता कितनी आई हमारी सिक्स टू वन आ गई। मतलब एक आदमी की जो क्षमता है वो छः है, मतलब एक दिन में छः पेन बना देता है। एक महिला की क्षमता दो, सॉरी दो नहीं आएगा, यहाँ पर दो आएगा, सॉरी यहाँ पर दो आएगा, टू वन जा टू, तो एक महिला की जो क्षमता है वो कितनी है दो है, मतलब एक दिन में दो पेन बना देती है। और एक बच्चे की जो क्षमता है वो एक है, मतलब वो एक दिन में एक ही पेन बनाता है। अब देखते हैं क्वेश्चन बोलते हैं आगे क्या बोल रहा है।
If all of them, a woman, a man, a woman, a boy can finish the work in 9 day, मतलब क्या यदि वे सभी एक पुरुष एक महिला एक लड़का 9 दिनों में काम कर सकता है, मतलब सभी मिल गए, मतलब एक आदमी मिल गया, एक वुमेन मिल गई, एक लड़का मिल गया, तो बोले 9 दिन में काम खत्म हो जाता है। तो भाई लिख दिया 9 दिन में काम खत्म हो जाता है। तो तीनों की क्षमता क्या हो जाएगी, देखो एक आदमी की क्षमता 6, एक वुमेन की क्षमता 2, एक बच्चे की क्षमता 1, तीनों मिल जाएंगे तो कितनी हो जाएगी 9, 6 2 8 1 9, तो कार्य कितना हो जाएगा 81 हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, तो कार्य कितना हो गया 81। हमसे बोल रहा है कि एक अकेला बच्चा इस काम को कितने दिन में करेगा, तो काम कितना हो गया 81। तो एक ही बॉय आएगा, एक ही बॉय आएगा तो उसकी जो क्षमता तो एक ही है, तो एक दिन में अगर वो एक पेन बनाएगा तो 81 पेन बनाने को कितना टाइम लेगा भाई, 80 दिन ही लेगा, 81 ही लेगा। तो मतलब option A is the right answer. देखा आपने क्वेश्चन कि आपको हमेशा किसके पीछे भागना है, एफिशिएंसी के पीछे भागना है। अभी लेते हैं नेक्स्ट सवाल, लेते हैं नेक्स्ट सवाल क्या बोल रहा है। देखो देखो नेक्स्ट सवाल भी बड़ा अच्छा है कि जानबूझ के मैं एक्स और वाला ये वाला भी लेके आया हूँ, कभी-कभी इतना इजी क्वेश्चन आ जाता है और हम ये भी गलत करके आ जाते हैं। तो चलो आइए इस क्वेश्चन को भी हम करते हैं। देखो क्वेश्चन क्या बोल रहा है, देखो तो मुझे पता है कि मुझे क्या याद रखना है कि टाइम कभी भी एफिशिएंसी के साथ मिलता है तो हमेशा क्या निकल के आता है, वर्क निकल के आता है। मतलब क्या, समय कभी भी क्षमता के साथ मिलता है तो हमेशा क्या निकल के आता है, कार्य निकल के आता है। क्वेश्चन क्या बोल रहा है, ए किसी कार्य को एक्स दिन में करता है, लिख दो एक्स, बी उसी कार्य को थ्री एक्स में करता है, थ्री एक्स लिख दो। और बोला they to finish the work together in twelve days, मतलब दोनों मिल जाएं तो काम कितने दिन में कर देते हैं, 12 दिन में कर देते हैं। तो दोनों मिल जाएं तो काम कितने दिन में हो जाता है, बोला दोनों मिल जाएं तो काम कितने दिन में हो जाता है, दोनों मिल जाएं तो काम कितने दिन में हो जाता है, 12 दिन में हो जाता है। ये दिया हो तो अब नेचुरल है, मुझे क्या लेना पड़ेगा, एलसीएम लेना पड़ेगा। एलसीएम ऐसा लेना पड़ेगा कट जाए, देखो एक्स एक्स है तो एक्स तो लेना ही पड़ेगा, एक्स एक्स कट जाएगा। और 3 और 4 का एलसीएम लिए तो कितना होता है, 12 होता है, तो 12 आ गया। देखो अब देखो इसकी क्षमता कितनी आएगी, बोलो 12 आएगी कि नहीं आएगी, बोलो भाई बिल्कुल आएगी। मतलब हमारी इसकी जो क्षमता आएगी वो कितनी आएगी, 12 आएगी कि नहीं आएगी, भाई बिल्कुल आएगी 12। अब देखो थ्री एक्स है मतलब बारह एक्स है ना, तो एक्स से मल्टीप्लाई एक्स एक्स कटा तो 12 आ गया। जैसे बारह एक्स हमारा आ गया तो थ्री एक्स से कटा, एक्स एक्स थ्री से कटा तो बी की क्षमता कितनी आ गई, 4 आ गई। और 12 से इसको काटा, बारह एक्स को 12 से काटा, मतलब बारह, मतलब बारह एक्स ही करना पड़ेगा, तो कितनी आ गई दोस्तों, एक्स आ गई। तो क्षमता कितनी आ गई इसकी, एक्स आ गई। क्लियर हो गया कि नहीं हो गया। अब मुझे पता लगा क्षमता तो इसकी आ गई ए की आ गई 12, बी की कितनी आ गई बोलो, बी की आ गई 4, तो दोनों मिल जाएंगे तो एक्स की जो क्षमता आ जाएगी वो दोनों की क्षमता कितनी हो जाएगी दोस्तों, 16 हो जाएगी, हो जाएगी कि नहीं हो जाएगी। तो मतलब एक्स की वैल्यू कितनी होगी, एक्स की जो वैल्यू होगी वो कितनी होगी हमारी, 16 होगी। नहीं तो आप बाय ऑप्शन भी तो उठा सकते थे, जैसे बाय ऑप्शन भी एक बार चेक कर लेते हैं। देखो ए अगर 16 होता तो बी कितना होता बोलो, बी तो 48 दिन होता, अगर दोनों का एलसीएम लिए तो कितना हो गया, अड़तालीस हो गया, तो इसकी क्षमता कितनी आ गई, तीन, इसकी क्षमता कितनी आ गई बोलो, एक आ गई कि नहीं आ गई, तो दोनों मिल जाए तो क्षमता कितनी हो जाएगी, चार हो जाएगी, और चार से एक आटा क्या दोनों मिलकर बारह दिन में कर रहे हैं, हाँ भाई बिल्कुल कर रहे हैं, तो कंफर्म हो गया, ये देखो कंफर्म हो गया। तो बाय ऑप्शन भी आप उठा सकते थे, पर बाय ऑप्शन अभी आपको आइडिया नहीं होगा। तो देखो ये क्वेश्चन भी ऐसे आप कंफर्मेशन भी हमने कर ली कि इसका जो आंसर है वो क्या है, एक्स की वैल्यू सोलह है, option D is the right answer. समझ आया कि नहीं आया? तो बड़ी आसानी से इस क्वेश्चन को भी हमने क्रैक कर लिया। तो अभी लेते हैं नेक्स्ट सवाल लेते हैं। तो मुझे पता है देखो एमडीएस तरीके से करवाए जाते हैं, पर मैं नहीं मानता कि ये ऐसे होते हैं, मतलब जैसे जैसे क्वेश्चन बोलता जाए बस वैसे वैसे करते जाइए, क्योंकि सारे क्वेश्चनों की अप्रोच सेम रखोगे ना तो हर एक क्वेश्चन आप बड़ी आसानी से सॉल्व कर लोगे। जब आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी अच्छे से फिर तो शॉर्ट ट्रिक भी याद कर सकते हो, पर शॉर्ट ट्रिक होता नहीं है कुछ भी। अगर आपको चैप्टर का बेसिक आता ना तो आप हर तरीके का क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं आसानी से। बोले एक फार्मर है, एक किसान है, बोले अठारह दिनों में प्रतिदिन छः घंटे काम करते खेत की मतलब करता है, जुताई करता है ना, जुताई करता है मतलब क्या बोलते हैं, ठीक है। तो कितने दिन में करता है बोलो, अठारह दिनों में छः घंटे काम करता है, तो अठारह दिन भी दिए हैं और छः घंटे काम करता है। तो एक फार्मर की बात हो रही है ना, या फार्मर की बात हो रही है, और बाद में भी फार्मर कितने दिन में करता है, तो एक फार्मर की क्षमता कितनी ले लो, एक ले लो, बस हो गया क्वेश्चन करेक्ट। तो हमें क्या आ गया, फार्मर आ गया, एक ही फार्मर का ही जिक्र किया है, फार्मर ही पूछ रहा है, तो इसकी क्षमता क्या ले लो, हमेशा वन ले लो। जब भी एक पर्सन का जिक्र किया हो तो उसकी एफिशिएंसी हमेशा वन ले लो, बस क्वेश्चन हो गया। देखो बोले अठारह दिन काम करता है, अठारह दिन में कितने घंटे काम करता है, छः घंटे काम करता है, तो क्षमता कितनी आ जाएगी एक फार्मर की, एक आ जाएगी। तो अठारह छः के कितने होते हैं बोलो, एक सौ आठ होते हैं, तो कार्य कितना आ गया बोलो, कार्य कितना आ गया, एक सौ आठ आ गया। बोले उसी कार्य को, किस कार्य को, एक सौ आठ कार्य को कितने दिनों में करना है बोलो, फार्मर को कितने दिनों में करना है भाई, फार्मर को बारह दिनों में करना है, बारह दिनों में करना है, तो बोला कितना टाइम लेगा, कितने घंटे लेगा, बस पुट कर दिया। तो बस ये टाइम इधर ही आ गया, तो ये बारह कहाँ चला जाएगा भाई, ये बारह तो नीचे चला जाएगा, बारह नौ कितना होता है, एक सौ आठ, तो भाई उसे नौ घंटे काम करना पड़ेगा तब जाके वो पूरा काम कर सकता है। तो देखा ये वाला क्वेश्चन भी हमने बड़ी आसानी से कर लिया। या फार्मर का जिक्र हो रहा, जब भी एक पर्सन का जिक्र हो तो उसकी एफिशिएंसी हमेशा क्या ले लो, वन ले लो। अगर यहाँ बाद में बोल देता कि दो फार्मर लगे, तो एक फार्मर की एफिशिएंसी एक, तो दो फार्मर की एफिशिएंसी क्या लिख देता मैं, टू लिख देता है ना, दस बोली होती तो दस लिख देता ना। तो ऐसे इन क्वेश्चनों को क्रैक करना है, कुछ भी ऐसे आ, मतलब अप्रोच चेंज मत करना, हमेशा टाइम कभी भी एफिशिएंसी के साथ मिलता तो हमेशा क्या निकल करता वर्क, और आपको हमेशा किसके पीछे भागना है, एफिशिएंसी के पीछे। अभी लेते हैं नेक्स्ट सवाल लेते हैं। देखो नेक्स्ट सवाल भी सेम टू सेम आ गया। देखो या बॉयज बॉयज की बात कर रहा है, देखो या बारह बॉयज या अठारह बॉयज कितने दिन में कर देता है, तो बॉयज एक बॉयज की क्षमता क्या मान लेनी है, मैंने अभी बताया आपको, एक बॉयज़ की क्षमता कितनी मान लेनी है, हमेशा आपने वन मान लेनी है बस। तो बारह बॉयज़ की क्षमता कितनी होगी, बारह, अठारह बॉयज़ की क्षमता कितनी होगी, अठारह, बस हो गया क्वेश्चन क्रैक। अब जैसे जैसे बोलता जाता है वैसे वैसे करते जाते हैं। बोला बारह बॉयज़ मिल जाएं तो तीन घंटे मतलब 20 दिन काम करेंगे और 3 घंटे काम करेंगे तो समय आ गया। तो क्षमता कितनी आ जाएगी, 12 बॉयज़ की 12 आ जाएगी। तो कार्य कितना आ जाएगा, तो करो 60 आ गया और बारह छः के बहत्तर, तो कार्य कितना आ गया 720। बोले उसी कार्य को, किस कार्य को, 720 कार्य को कितने लड़के, बोले 18 लड़के, मतलब 18 बॉयज़, 18 बॉयज़ मतलब उसी काम को 10 दिन में पूरा करने के लिए 18 लड़कों को एक दिन में कितने घंटे काम करना पड़ेगा, मतलब 10 दिन में वो काम खत्म होना चाहिए। लड़के कितने हो जाएंगे, बोले 18 हो जाएंगे, तो बोले कितना टाइम लगेगा, मतलब कितने घंटे लगेंगे। बस हो गया क्वेश्चन करेक्ट। तो मुझे बताओ ये 18 और 10 कहाँ चले जाएंगे, नीचे चले जाएंगे। तो 18 और 10 चले गए नीचे, तो 0 से 0 काटा, 18 से चौके कितना तो 72, तो लगभग 18 लड़कों को 4 घंटे काम करना पड़ेगा, तो 10 दिन में वो एक 720 काम कर देंगे। तो देखो ये क्वेश्चन भी हमने बड़ी आसानी से कर लिया। जैसे जैसे क्वेश्चन बोलता जाए वैसे वैसे करते जाइए। अभी लेते हैं नेक्स्ट सवाल, लेते हैं नेक्स्ट सवाल क्या बोल रहा है। देखो यहाँ भी किसके पीछे भागना हमको हमेशा एब्सेंसी। जब भी देखो ये और आ जाए, देखो और आ जाए, अब देखो एक लड़की के एब्सेंस आप 1 मत ले लेना। अब देखो यहाँ गर्ल्स की भी तो बात हो रही है, तो यहाँ और आ जाए तो इसका कहने का मतलब या तो 8 लड़के आ जाए या तो 12 लड़की आ जाए, तो किसी काम को बोला 28 दिन में कर देते हैं। तो मतलब हम बोल सकते हैं, देखो एब्सेंसी तो निकालनी पड़ेगी यहाँ भी आपको, तो हम बोल सकते हैं कि 18 लड़कों की जो क्षमता होगी वो 12 लड़कियों के बराबर होगी कि नहीं होगी, तो बिल्कुल होगी। तो बॉयज़ इधर आ गया, गर्ल्स कहाँ चला गया नीचे, और 12 इधर रहा, ये 8 कहाँ चला गया नीचे, 4 से काटा 3, 4 से काटा 2, तो एक लड़की की क्षमता कितनी आ गई बोलो 3 आ गई, और एक लड़की की क्षमता कितनी आ गई 2 आ गई। जब भी और आएगा या हिंदी में या लिखा होगा तो बस इस क्वेश्चन को ऐसे कर लेना बस। अब आपको पता है कि क्या याद रखना आपको कि टाइम कभी भी एब्सेंसी के साथ मिलता है तो हमेशा क्या निकल के आता वर्क, मतलब समय कभी भी किसके साथ, क्षमता के साथ मिलेगा तो हमेशा क्या निकल के आएगा कार्य। अब देखो बात क्या हो रही है, आ-, 8 लड़के आ जाएं या तो 8 लड़के आ जाएं या तो 12 लड़कियां आ जाएं बोला, तो मुझे बता 8 लड़के आ जाएं या 12 लड़कियां, दोनों तो वही अट्ठाईस अट्ठाईस दिन में करते हैं, तो पेपर में दोनों नहीं लिखने हैं, आप किसी एक को मिस कर सकते हैं क्योंकि वर्क तो आ ही जाएगा आपका, ठीक है। तो मैं आठ, 8 लड़के ले लेता हूँ। देखो तो मुझे बताओ कि 8 लड़के अगर 28 दिन में कर देते हैं तो एक लड़की की क्षमता कितनी है बोलो 3, तो 8 लड़कों की क्षमता कितनी होगी, तो एट थ्री या ट्वेंटी फोर होगी कि नहीं होगी। तो कार्य कितना आ गया बोलो 28 गुणा कितना आ गया 24 आ गया कि नहीं आ गया, क्लियर हो गया कि नहीं हो गया। अगर यहाँ पर देखो एक लड़की की क्षमता कितनी है 2, तो 12 दूनी कितना होता 24 ही होता ना, तो 12 लड़कियों की क्षमता कितनी आती 24, तो, तो 28 दिन में तो भी सेम आ जाता, ठीक है। बोले उसी कार्य को देखो कभी कभी ना मल्टीप्लाई भी नहीं करना होता, स्मार्ट वर्क भी कर सकते हैं। बोले उसी कार्य को कौन बोला, चार लड़के प्लस आठ लड़कियां मिल जाएं, बोला कितने टाइम में कर देंगी, कितने समय में कर देंगी। तो अब मुझे क्षमता लिखनी पड़ेगी चार लड़कों की और आठ लड़कियों की। तो एक लड़की की क्षमता कितनी, तीन, तो चार लड़कों की क्षमता कितनी, बारह, एक लड़की की क्षमता कितनी, दो, तो आठ लड़कियों की क्षमता कितनी, सोलह। तो दोनों ये च-, आ, चार लड़के और आठ लड़कियां मिल जाएंगी तो एक दिन में कितना काम होगा, देखो अट्ठाईस काम होगा, तो क्षमता कितनी आएगी, अट्ठाईस आएगी कि नहीं आएगी, बिल्कुल आएगी। तो अट्ठाईस बटा चौबीस और अट्ठाईस से अट्ठाईस काटा, तो मतलब ये जो काम है वो कितने दिन में कर देंगी, चार लड़के और आठ लड़के उसी काम को चौबीस दिन में कर देंगी। Option B is the right answer. आपको हमेशा किसके पीछे भागना है, आपको हमेशा एफिशिएंसी के पीछे भागना है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को जरूर लाइक करना, शेयर करना और कमेंट करना और सब्सक्राइब करना ना भूलना, ताकि आने वाले नोटिफिकेशन को आप मिस ना कर सकें। जय माता दी।